नाव वीर सावरकर, विनायक दामुदर सावरकर was born on 28th May 1883 in भगुर विलेज ओफ नासिक डिस्ट्रिक इन महाराष्टर तो 28 में 1883 में भगुर गाउं में जो के नासिक डिस्ट्रिक में हैं महाराष्टर में उनका जन्म हुआ था उन्हें बचपन से ही जो एक रानपी कारी के जो आइडिया जे वो आते रहते थे थे ही इस्टैब्लिश्ट एन और गैनाइज़ेशन नेम्ड मित्रमेला विच वस लेटर नोन इस अभिनाव भारत उन्होंने एक और गैनाइज़ेशन शुरू किया जिसको मित्रमेला कहते थ है बाद में उसे अभीनाव भारत का नाम दिया गया दिया दमेन ऑब्जेक्टिव ऑफ और इस ओर्गनाइज़ेशन वस तो फ्री इंडिया फ्री इंडिया फ्री इंडिया विट आप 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 रिवल्ड तो उनका में जो था सिद्धान्त वो यही था के बिटिश गवर् स्थरमा और रेम एंड टू लंडन फं फॉर्डर सटरी मैं उन्होंने बाहर की जो भी अपड़ थे उनका जोभी भाहिशकार किया उन्होंने पर उसके बाद स्कोलरशिप से उन्होंने लंडन में आगे की स्टेडि की वीर सावर कर रोग इंडिया फार्स फ्रीडिम इंड लिकी थी जिसका टाइटल था 1857 इंडिया का फर्स्ट फ्रिडम स्ट्रगल इट वस बैंड इवन बिफोर इट वस पब्लिश होने से पहले ही सरकार ने उसे बैंड कर दी थी क्योंकि तब तो बिटिश गवर्मेंट थी इसलिया He was arrested in 1910 for his association with the revolutionary group India House उन्हें 1910 में arrest कर लिया गया था revolutionary group जो था इंडिया हाउस का उसकी वजाए से सावरकर वस sentenced to two life terms of imprisonment that is of 50 years and was moved to the cellular jail in the अंदमान निकोबार आइलेंड उन्हें दो बार उमर कैद की सजा दे दी गई थी और उन्हें अंदमान निकोबार आइलेंड की जो jail थी वहाँ पे बेज जागा था It was also known as काला पानी जिसे काला पानी की सजा जिसे काला पानी की सजा जिसे कहते हैं बेसी jail उनको दे दी थी Later due to poor health he was kept under house arrest in Ratnagiri district of Maharashtra और बाद में जो है उनकी तवियत बहुत खराब होने की वज़ा से उन्हें अपने ही घर में नजर केद कर लिया गया था Ratnagiri district Maharashtra में वीर सावर कर डाइड on 26 February 1916 26 फरवरी 1966 में उनका जो है डेथ हो गई थी Next in next video